सचिन तेंदुलकर को दुनिया का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज माना जाता है। सर डॉन ब्रैडमैन के बाद अगर कोई दुनिया का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज है तो वो सचिन तेंदुलकर हैं। सचिन तेंदुलकर ने अपने इंटरनेशनल करियर में 100 शतक लगाए हैं, जो एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। सचिन तेंदुलकर का जन्म 26 अप्रैल 1973 को मुंबई में हुआ। उनके पिता का नाम रमेश तेंदुलकर है, जो एक कवि थे। उनकी माँ का नाम रजनी है, जो एक इंश्योरेंस कंपनी में काम किया करती थी। सचिन तेंदुलकर के दो भाई हैं, एक का नाम नितिन और दूसरे का नाम अजीत है। उसी तरह सचिन तेंदुलकर की एक बहन भी है, उनका नाम सबिता है। सचिन तेंदुलकर दाएँ हाथ से बल्लेबाजी करते थे और कभी-कभी मीडियम पेस बॉलिंग भी कर लिया करते थे। सचिन तेंदुलकर ने अपने टेस्ट करियर की शुरुआत साल 1990 में पाकिस्तान के खिलाफ की। उन्होंने अपने पूरे करियर में 200 टेस्ट मैच खेले हैं, जो एक ऐसा रिकॉर्ड है, शायद इस रिकॉर्ड को कोई भी बल्लेबाज तोड़ नहीं पाएगा। अपने पूरे टेस्ट करियर में उन्होंने 15,921 रन बनाए हैं। इस दरमियान सचिन तेंदुलकर ने कुल इक्यावन शतक लगाए हैं। उनका टेस्ट करियर का Highest Score 248 रन का है। दुख की बात यह है कि इतना सारा टेस्ट मैच खेलने के बावजूद वो एक भी तीसरा शतक नहीं लगा पाए। टेस्ट करियर में उनका एवरेज तिरपन दशमलव सात आठ रहा। अब बात करते हैं उनके वनडे इंटरनेशनल करियर की। सचिन तेंदुलकर ने अपने 18 साल के लंबे करियर में कुल चार सौ तिरसठ वनडे इंटरनेशनल मैच खेले हैं। इस दरमियान उन्होंने 18,426 रन बनाए। उनका वनडे करियर का Highest Score 200 रन का है। सचिन तेंदुलकर ने वनडे करियर में कुल उनचास शतक लगाए हैं। सचिन तेंदुलकर ने अपने प्रदर्शन की वजह से बहुत सारे अवार्ड्स जीते हैं। उन्हें भारत सरकार ने भारत रत्न अवार्ड से नवाजा है। भारत रत्न अवार्ड पाने वाले वो एकमात्र क्रिकेट खिलाड़ी हैं। इसके साथ साथ उन्होंने और भी बहुत सारे अवार्ड्स जीते हैं। उन्होंने अपने करियर में कुल 25 अवार्ड जीते हैं। सिर्फ भारत ही नहीं, विदेशों में भी उन्हें बहुत सारे सम्मान से सम्मानित किया गया है। अगर सचिन तेंदुलकर की Family लाइफ की बात की जाए तो साल उन्नीस सौ पंचानबे में उन्होंने अंजलि मेहता से शादी की, जो एक डॉक्टर हैं। सचिन तेंदुलकर की एक बेटी है, उसका नाम सारा है। उसी तरह उनका एक बेटा भी है जिसका नाम अर्जुन तेंदुलकर है। अर्जुन तेंदुलकर भी क्रिकेट खेलता है। हो सकता है वो आगे एक अच्छा बल्लेबाज बने। सचिन तेंदुलकर को लोग काफी ज्यादा पसंद किया करते थे। वो बहुत शांत स्वभाव के थे। वो मैदान में अक्सर मुस्कुराते हुए नजर आते थे। अपने पूरे करियर में उन्होंने कभी किसी से झगड़ा नहीं किया, मगर जब बल्लेबाजी करने आते थे तो उन्हें आउट करना बेहद ही मुश्किल होता था। उन्हें आउट करने के लिए अच्छे-अच्छे गेंदबाजों के पसीने छूट जाते थे। दुनिया के बेहतरीन गेंदबाज जैसे Wasim Akram, Shane Warne, Muttiah Muralitharan, Glenn McGrath, Shoaib Akhtar और ब्रेट ली ने सचिन तेंदुलकर को दुनिया का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज माना है। सचिन तेंदुलकर के चाहने वाले उन्हें जान से भी ज्यादा मोहब्बत करते थे और सचिन तेंदुलकर मैदान में आते ही सचिन सचिन की आवाज से पूरा मैदान गूंज उठता था। भारत के लोग उन्हें भगवान की तरह पूजते थे। तो आपको सचिन तेंदुलकर की जीवनी कैसी लगी, कमेंट करके जरूर बताइए।